हेलो फ्रेंड्स, स्टोरी एजुकेशन आपका स्वागत है। और देखिए दोस्तों, आज हम लेके आए हैं उत्तराखंड LT शिक्षक भर्ती के लिए वाणिज्य यानी Commerce से Part-3। और देखिए दोस्तों, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पिछले 10 वर्षों से पूछे जा रहे हैं। तो केवल हम वही क्वेश्चन करवा रहे हैं जो पिछले 10 वर्षों से पूछे जा रहे हैं। और हमारे पास इसके अलावा भी यहाँ पे काफ़ी प्रीवियस ईयर के पेपर मौजूद हैं, तो हम आपको ये पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों, ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और ये हमारे Part-3 है। इसके साथ ही अगर आपने पार्ट 2 तक नहीं देखी है तो आप एक ही साथ सभी वीडियो प्लेलिस्ट से भी देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम आज करेंगे 49 से आगे क्वेश्चन। तो 49 क्वेश्चन यहाँ पे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर विकसित हुआ तो कब हुआ था? तो ये हुआ था 1940 ईस्वी में। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सामान्यतः स्वीकृत सिद्धांतों का आधार है, तो क्या है? तो वो है मान्यताएं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन जो दिया गया है वो सही दिया गया है। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि जो लेखांकन के समय व्यवहारों को सही दिशा निर्देश करते हैं, लेखांकन को व्यवसाय की भाषा माना जाता है। सामान्यतः स्वीकृत सिद्धांत इनकी मान्यताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चलित कारोबार विचार के अंतर्गत एक व्यवसाय के चालू रहने के बारे में मान्यता होती है, तो क्या मान्यता होती है? तो वह है यहाँ पे अपरिमित अवधि। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पर सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे क्रेडिट नोट किस लेखा पुस्तक में लेखा करने का वाउचर होता है वह पुस्तक है। तो क्रेडिट नोट जिस ले, लेखा पुस्तक में अगर हम बात करें करने का जो वाउचर होता है उस पुस्तक का नाम क्या है? तो उसे विक्रय वापसी बही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सुरक्षा का अवशेष निम्न में से किसके बराबर होता है? तो सुरक्षा का अवशेष जो होता है ये विक्रय आय प्लस सम, समविच्छेद बिंदु पर विक्रय आय के बराबर होता है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि जहाँ सुरक्षा सीमा अधिक होगी वहाँ हानि की संभावना कम होगी, क्योंकि विक्रय कम होने पर भी, भी लाभ में व्यवसाय बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कारखाना उपरिव्यय निम्न में से किसके बराबर होता है? तो ये किसके बराबर होता है? ये होता है कारखाना लागत प्लस मूल्य लागत के बराबर। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एक संगठन चित्र प्रदर्शित करता है, तो ये करता है यहाँ पे अधिकार दायित्व संबंध को। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आधारभूत विचार जिस पर एक सहकारी समिति बनाई जाती है कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाते हैं यहाँ पे एक सबके लिए सब एक के लिए।
तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। देखिए यहाँ पे दिया गया है कि सहकारी समिति में सभी जो उसके सदस्य होता है मिल करके कार्य करते हैं। भारत में सहकारी समिति में सदस्यों की न्यूनतम संख्या दस और अधिकतम और अधिकतम की सीमा निर्धारित नहीं है। सहकारी समिति में, सहकारी समिति के सदस्यों का सहयोग एक सबके लिए और सब एक के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सेबी का पूरा स्वरूप है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा गया है। तो याद रखिए सेबी का जो पूरा नाम है, फुल फॉर्म है, वो है securities and exchange board of India. तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। और देखिए जो सेबी है ये एक पूंजी बाजार के अनियमितताओं को दूर करने के लिए इसकी स्थापना जो है ये पूछा था एग्जाम में, तो 1988 में की गई, परंतु केंद्र सरकार ने तीस जनवरी उन्नीस सौ बयानवे में इसे लागू किया। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि स्थापना कब हुई और लागू कब किया गया, तो ये दोनों डेट याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निर्णयन का आशय होता है, तो निर्णयन का आशय होता है एक समस्या के समाधान हेतु श्रेष्ठ विकल्प का चुनाव करना। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जब किसी वस्तु से संबंधित एक से अधिक अग्नि बीमा पॉलिसी ली जाती है तो उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे दोहरा बीमा कहा जाता है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन से जोड़े का मिलान सही है, तो कौन सा सही है, तो यह है यहाँ पर हेनरी फेयोल, इनका है प्रबंध के सार्वभौमिकता। तो चलिए इसके साथ ही हम सभी के देख लेते हैं। यहाँ पे जो एफ डब्ल्यू टेलर हैं ये हैं वैज्ञानिक प्रबंधन, हेनरी फेयोल जो है ये प्रबंधन एवं सार्वभौमिक, सार्वभौमिकता पर बल, और एल्टन मेयो जो है औद्योगिक मनोविज्ञान एवं मानवीय संबंध, और जो मैरी पार्कर फलोट हैं ये मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पे व्यावसायिक संगठनों में पुरस्कार एवं दंड की तकनीकी का प्रयोग निम्नलिखित में निम्नलिखित के लिए किया जाता है, तो किसके लिए किया जाता है, तो ये कहता है उत्प्रेरण के लिए। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे चैम्बर ऑफ Commerce स्वरूप है, तो ये किसका स्वरूप है, तो ये एसोसिएशन का। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे समर्पण मूल्य लागू होता है, तो ये केवल जीवन बीमा पर लागू होता है समर्पण मूल्य, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है जब दो या अधिक कंपनियाँ निस्तारित होकर एक नई कंपनी बनाती हैं तो कहलाती हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जब दो या दो से अधिक जो कंपनियाँ होती हैं निस्तारित होकर एक नई कंपनी बनाती है तो उसे एकीकरण कहा जाता है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एंटी फोर ट्रेड का अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है फिर से निर्यात के लिए आयात। तो पहला फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से किस संस्था की स्थापना सबसे पहले हुई, तो याद रखिए सबसे पहले जो हुई थी वो हुई थी औद्योगिक वित्त निगम की। और देख सकते हैं इसकी स्थापना जो हुई थी ये एक जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई। फिर इसके बाद औद्योगिक साख एवं विनिमय निगम की हुई, ये पाँच जनवरी उन्नीस सौ पचपन में हुई। और इसके बाद हुई थी भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की एक जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को। और इसके बाद हुई थी भारतीय यूनियन ट्रस्ट की एक जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, जब कोई कंपनी अपने ज्ञापन पत्र द्वारा अनदत्त अधिकारों से बढ़कर व्यवहार करे तो यह कहलाता है। तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे अधिकारातीत कहा जाता है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सही दिया गया है। और देखिए आपको बताते हैं कि जो कंपनी अधिनियम का पार्षद सीमा नियम या पार्षद अंतर नियम के क्षेत्र में से परे होती है उसे अधिकार कहा जाता है। और आप देख सकते हैं इसका प्रयोग भारत में प्रथम बार कब हुआ था, तो ये इंपॉर्टेंट है, अट्ठारह सौ छियासठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे निम्नलिखित में से युग्मों में कौन सा सुसीमित नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? तो वह यहाँ पे कि बीजकों का दमन बाह्य अलंकरण। तो यहाँ पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे प्रथम मानक लेखा परीक्षा व्यवहार यानी सेफ फर्स्ट संबंधित है। तो ये किस संबंधित है? तो ये वित्तीय विवरणों के लेखा परीक्षा के उद्देश्य एवं कार्य क्षेत्र से संबंधित है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पे प्रबंध की आकस्मिकता विचारधारा के अनुसार प्रबंध है। तो प्रबंध क्या है? तो यह है अभ्यास और अभिन्यास। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से प्रेरणा प्रतिकर का कौन सा प्रत्यक्ष भाग है? तो वो है यहाँ पे उत्पादन में वृद्धि। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता संगठन की जैविक या व्यवहारिक संरचना का उचित वर्णन करती है? तो कौन सी है? तो वह है यहाँ पे व्यापक नियंत्रण विस्तृति। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित उदाहरण को पढ़िए एवं उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे दिया गया है स्कंद विपणी दशा की अर्थव्यवस्था का दबाव मापी है। तो ये दिया था मार्शल ने। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से निर्यात प्रोत्साहन के कार्य नहीं है, तो वह यहाँ पे मुद्रा के आंतरिक मूल्य में वृद्धि करना। तो देखिए जो मुद्रा के आंतरिक मूल्य में वृद्धि होने से आयातकों को अपनी मुद्रा के बदले निर्यातक देश की मुद्रा कम मिलेगी, जिस कारण निर्यातक को प्रोत्साहन नहीं मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आत्म समन्वय के सिद्धांत की व्याख्या की गई, तो ये किसने की थी? तो ये की थी ब्राउन द्वारा। तो पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे तत्व जो निर्देशन का हिस्सा नहीं है तो कौन सा है? तो वह है यहाँ पे कार्य विभाजन। तो फोर्थ ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निम्नलिखित में से किसके द्वारा अपूर्ण लेखांक पद्धति प्रयुक्त नहीं की जा सकती? तो किसके द्वारा है? तो वह है यहाँ पे लोक सीमा, हाँ, लोक सीमित कंपनी के द्वारा। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लघु कार्य बराबर होता है, तो ये होता है न्यूनतम किराया माइनस अधिकार शुल्क के। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लेखांकन नियम प्रतिविधियाँ तथा पद्धतियाँ एक समान अपनाई जानी चाहिए और उन्हें प्रतिवर्ष बदलना नहीं चाहिए, इसे निम्नलिखित लेखांकन प्रथा कहते हैं। तो कौन सा कहते हैं? तो उसे कहते हैं सुसंगति। तो पहला ऑप्शन सही दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे फॉस बनाम हॉरबॉटल के बाद में दिया गया निर्णय निम्नलिखित सिद्धांत का प्रतिपादन करता है। तो किसा करता है? तो ये करता है बहुमत का शासन का। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो दिया गया है वो यहाँ पे सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गार्नर बनाम मरे का मामला साझेदारों में निम्न अवसर पर परस्पर हिसाब किताब तय करने में संबंध रखता था। तो ये रखता था यहाँ पे साझेदार के दिवालिया हो जाने पर। तो फोर्थ ऑप्शन सही दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर कथन दिया गया है और कारण दिया गया है, आपको बताना है कि कौन सा कथन कारण सही है। तो कथन दिया गया है यहाँ पे विदेशी व्यापार का तात्पर्य किसी देश के आर्थिक आधार को सुदृढ़ बनाना है और कारण दिया गया कि विदेशी व्यापार मूलतः भुगतान संतुलन को अपने पक्ष में करने के लिए किया जाता है था किया जाता है तथा उन वस्तुओं को उपलब्ध करने के लिए भी जो देश के अंदर नहीं मिलती। तो यहाँ पे कौन सा सही होगा? तो यहाँ पे अगर हम देखें तो पहला सही दिया गया है यहाँ पर कि ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अ ब स विश्लेषण है। तो ये है सामग्री नियंत्रण की तकनीकी की एक तकनीकी है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही दिया गया है। तो देखिए इसमें अ ब स में क्या क्या दिया गया है, जैसे अ श्रेणी में आते हैं मूल्य सत्तर से पचहत्तर तक, मात्रा पाँच से दस प्रतिशत तक, और बी श्रेणी में दिया गया है मूल्य मध्य में होती है परंतु पंद्रह से बीस प्रतिशत तक होती है, और स में आता है आपका पाँच से दस परसेंट लेकिन मात्रा सत्तर से पचहत्तर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और नीचे दिए गए उत्तर का उत्तर को कोड को अनुसार उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे अलग अलग दिए गए हैं, तो इसमें अगर हम बात करें तो सही दिया गया हुआ है यहाँ पे कि व्यापार लेखा बनाकर लाभ निश्चित करने के लिए स्टॉक का मूल्यांकन करना आवश्यक है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सही दिया गया है। और लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे एक फर्म के समापन की स्थिति में निम्नलिखित लेनदारों का भुगतान किस क्रम में होना चाहिए? तो ये होना चाहिए बैंक अधिविकर्ष के। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन सही दिया गया है। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए, ये प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं और आगे भी हमारे पास बहुत सारे यहाँ पे प्रीवियस ईयर के पेपर मौजूद हैं, तो आगे भी हम आपको कराते रहेंगे। तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, इसे भी लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।